Hello students, welcome back to the new class that is a class 4 and इस क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो कि आपके एग्जाम के पर्पस से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, जो कि कुछ इस प्रकार से हैं। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो यहाँ टोटल मैंने फाइव पॉइंट्स लिखे हैं जो कि हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जैसे कि पहला आपका है प्रतिभू कौन होता है। ये अक्सर क्वेश्चन आपके एग्जाम में शॉर्ट में पूछा जाता है कि प्रतिभू कौन होता है। दूसरा आपका है प्रतिभू के दायित्व क्या होते हैं। तीसरा आपका है सह प्रतिभू के क्या दायित्व होते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पूछा भी गया है। अगला आपका है कि प्रतिभू के अधिकार, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और प्रतिभू के दायित्वों का उन्मोचन, this is also very important topic for your exam. तो आइए हम इन्हीं टॉपिक्स को एक एक करके डिस्कस करते हैं। और सबसे पहले आज आपकी क्लास फोर है और इसके पहले क्लास सेकंड और क्लास थर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Contract of Guarantee एक बड़ा टॉपिक था जिनको हमने तीन क्लासेस में कवर किया है। ओके, तो क्लास सेकंड थर्ड ये जरूर देखिएगा, तब आप क्लास फोर को देखिएगा, क्योंकि इसमें फिर आपको समझ में नहीं आएगा। बेसिक जो है हम लोगों ने उन्हीं दोनों क्लासेस में डिस्कस किया है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले एक छोटा सा क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रतिभू कौन होता है। तो वैसे तो हम लोग जानते हैं कि भाई प्रतिभू कौन होता है, वो एक ऐसा व्यक्ति होता है जो कि मूल ऋणी के द्वारा ऋण चुकाने में असफल हो जाने पर उस ऋण को चुकाने का वचन देता है। लेकिन हम एग्जाम में कैसे इसका आंसर लिखेंगे, तो इसका आंसर इस तरीके से लिखेंगे कि प्रतिभू एक ऐसा व्यक्ति होता है जो किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा चूक या व्यतिक्रम की दशा में उसके वचन के पालन या उसके दायित्वों को पूरा करने का वचन देता है, प्रतिभू कहलाता है। ओके, इस तरीके से हम अपने एग्जाम में आंसर लिख सकते हैं। अब दूसरा आपका टॉपिक है प्रतिभू के दायित्व। प्रतिभू के दायित्व ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है। इसमें याद रखिएगा आप लोग कि भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा 128 में इसको डिफाइन किया गया, बताया गया है कि प्रतिभू के दायित्व क्या होते हैं। डेफिनेशन क्या दी गई है इसको पढ़ते हैं। प्रतिभू का दायित्व मूल ऋणी के दायित्व के संविस्तीर्ण होता है। संविस्तीर्ण का मतलब बराबर या समान होता है, जब तक कि संविदा के द्वारा अन्यथा उपबंधित ना हो, अर्थात जब तक कि कोई विपरीत संविदा ना हो, प्रतिभू के दायित्व का विस्तार मूल ऋणी के दायित्व के समान ही होता है। लेकिन याद रखिएगा, लेकिन यदि संविदा करते समय प्रतिभू के दायित्व की सीमा सुनिश्चित कर दिया जाता है तो ऐसे मामलों में उसका दायित्व सीमा से अधिक नहीं होगा, चाहे मुख्य ऋणी का दायित्व कितना भी क्यों ना हो। इसका मतलब है कि जैसे कि मूल ऋणी ने दस हजार रुपये उधार लिए हैं तो प्रतिभू आपका केवल और केवल दस हजार रुपये तक के ही लिए उत्तरदायी है, उससे अधिक नहीं है। ठीक है, लेनदार उससे ज़्यादा उससे पैसे नहीं ले सकता है। एक दूसरी कंडीशन हो सकती है कि प्रतिभू ने हो सकता है लेनदार ने तो दस हज़ार का ऋण लिया है, लेकिन प्रतिभू ने कहा कि मैं सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार रुपये तक के लिए ही उत्तरदायी होऊंगा, तो यहाँ पर लेनदार प्रतिभू से सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार रुपये ले सकता है, उससे अधिक नहीं ले सकता है। ओके, इसके अलावा कुछ और पॉइंट हैं जो कि आप लोग समझ लीजिए, अगर हो सकता है कि आपके एग्जाम में लॉन्ग क्वेश्चन आ जाए तो आप इन पॉइंट्स को लिख सकते हो। जैसे पहला पॉइंट आपका है कि प्रतिभू का जो दायित्व होता है वो मूल ऋणी के दायित्व से अधिक नहीं हो सकता है। प्रतिभू से यह नहीं कहा जा सकता है कि वह मूल ऋणी के द्वारा संदाय किए जाने वाली राशि से अधिक संदाय करे या भुगतान करे। दूसरा पॉइंट है, ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समझिएगा कि जो प्रतिभू होता है आपका वो मूल ऋण के साथ साथ ब्याज का भुगतान करने के लिए भी कभी-कभी उत्तरदायी होता है। यदि मूल ऋणी ब्याज का भुगतान करने के लिए यानी संदाय करने के लिए आबद्ध है, अगर कोई ऐसी कंडीशन है जहां पर मूल ऋणी को ब्याज भी देना है, यानी उसको ऋण तो देना ही देना है, साथ में ब्याज भी चुकाना है, और उस ऋण के लिए अगर प्रतिभू ने गारंटी दे दी है तो प्रतिभू को ऋण तो देना ही देना है, साथ में उसको ब्याज का भी भुगतान करना पड़ेगा। यहाँ तक भी उसका उत्तरदायित्व तो होता है, क्योंकि हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, प्रतिभू के दायित्व ही तो पढ़ रहे हैं, तो उसी को समझते हैं। पहला एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं कि जितने के लिए मूल ऋणी ने ऋण लिया है उस ऋण के लिए ही वो उत्तरदायी होगा, उससे ज़्यादा के लिए नहीं होगा। और या फिर उसने ये निश्चित कर दिया हो कि वो केवल और केवल इतने अमाउंट तक के लिए ही उत्तरदायी है, तो लेनदार केवल उससे उतना अमाउंट ही वसूल सकता है, उससे ज़्यादा नहीं। दूसरी कंडीशन है कि अगर मूल ऋणी ऋण के साथ साथ ब्याज का भुगतान करने के लिए भी आबद्ध है तो वहाँ पर प्रतिभू को मूल ऋण के साथ साथ ब्याज का भी भुगतान करना पड़ेगा। ओके, इतना समझ में आ गया। चलिए अब हम इसका अगला पॉइंट समझते हैं। अगला पॉइंट क्या है, मूल ऋणी के ऋण के संदाय के लिए दी गई प्रतिभूति में प्रतिभू का दायित्व तब तक बना रहता है जब तक कि मूल ऋणी के द्वारा ऋण का संदाय नहीं कर दिया जाता है। ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि जब तक मूल ऋणी के द्वारा अपने ऋण का भुगतान नहीं कर दिया जाता है, प्रतिभू का दायित्व तब तक बना रहता है। जैसा कि Union Bank of India versus T J Stephens के मामले में निर्धारित किया गया था। ओके, इसके अलावा भी कुछ पॉइंट हैं, आइए समझते हैं इनको भी। प्रतिभू मूल ऋणी के साथ संयुक्त रूप से एवं पृथक रूप से उत्तरदायी होता है। संयुक्त रूप से पृथक रूप से का मतलब क्या हो गया? संयुक्त रूप से का मतलब कि जहां पर लेनदार प्रतिभू और मूल ऋणी दोनों के ऊपर एक साथ वाद ले आता है, ठीक है, यानी एक साथ केस कर दे अपने ऋण के भुगतान करने के लिए। और पृथक पृथक का मतलब क्या होता है कि जहां पर लेनदार चाहे तो प्रतिभू के ऊपर वाद करे ऋण के भुगतान करने के लिए, चाहे तो मूल ऋणी के वाद, मूल ऋणी के ऊपर वाद करे, ठीक है, यानी अलग-अलग रूप से भी उत्तरदायी हो सकते हैं और दोनों एक साथ भी उत्तरदायी हो सकते हैं। ओके, अगला पॉइंट आइए समझ लेते हैं, एक मिनट रुकना।
ओके, आ, हाँ, अब अगला पॉइंट आपका क्या है? प्रतिभू केवल ऐसे संदाय के लिए ही उत्तरदायी होता है जिनके लिए मूल ऋणी उत्तरदायी है। ओके, इसका मतलब क्या हो गया कि जो प्रतिभू होता है वो ऐसे ऋण का भुगतान करने के लिए उत्तरदायी नहीं है जिसका भुगतान करने के लिए मूल ऋणी ही उत्तरदायी नहीं है। ओके, जैसे अब कौन से ऐसे ऋण होते हैं जिनका भुगतान करने के लिए मूल ऋणी आपका उत्तरदायी नहीं होता है? तो निम्नलिखित, अब यहाँ पे हम कुछ ऋण देखेंगे। तो निम्नलिखित ऋण के संदाय करने के लिए मूल ऋणी उत्तरदायी नहीं होता है, अतः प्रतिभू का भी कोई उत्तरदायित्व नहीं होता है। जैसे पहला क्या होता है? अवैध ऋण। अगर मूल ऋणी ने कोई अवैध ऋण लिया है और उस ऋण के लिए प्रतिभू ने गारंटी दी है तो वहां पर लेनदार प्रतिभू से या मूल ऋणी से किसी से भी ऋण कोर्ट के द्वारा वसूल नहीं सकता है। ओके, दूसरा कौन सा ऋण होता है? जैसे अवधि बाधित ऋण। अवधि बाधित ऋण क्या होता है? जिसकी लिम-, जिसका लिमिटेशन खत्म हो जाता है, तीन साल का जो टाइम होता है अगर वो खत्म हो गया है तो वो, वो जो ऋण होता है वो अवधि बाधित ऋण हो जाता है और ऐसे ऋण को कोर्ट के द्वारा वसूला नहीं जा सकता है। तो इन ऋण के लिए मूल ऋणी ही उत्तरदायी नहीं होता है तो प्रतिभू कहाँ से उत्तरदायी हो जाएगा? और वही यहाँ पे बताया गया है कि प्रतिभू केवल ऐसे ऋण के संदाय करने के लिए ही उत्तरदायी होगा जिसके लिए मूल ऋणी उत्तरदायी होता है। लास्ट आपका पॉइंट है, उसको भी आइए समझ लेते हैं कि जो आपका प्रतिभू होता है उसके दायित्व का उन्मोचन ना तो मूल ऋणी की मृत्यु पर होता है और ना ही मूल ऋणी के उन्मोचित हो जाने पर। इसका मतलब समझ में आ गया कि अगर मूल ऋणी की मृत्यु हो जाती है तो वहां पर प्रतिभू ये नहीं कह सकता है कि भैया अब तो हम अपने दायित्व से फ्री हो गए हैं या अब हमारा दायित्व नहीं रह गया, अब हम इस ऋण का भुगतान नहीं करेंगे। वहां पे प्रतिभू ऐसा नहीं कर सकता है, उसके दायित्व खत्म नहीं होंगे अगर मूल ऋणी मर जाए या फिर मूल ऋणी को उसके दायित्व से उन्मोचित कर दिया जाए। ओके, इसके बाद हम अपने आंसर को ये लास्ट लाइन लिख करके फिनिश कर सकते हैं कि उपरोक्त विवेचन से ये स्पष्ट है कि प्रतिभू का दायित्व मूल ऋणी के साथ साथ चलता है या उसके संविस्तीर्ण होता है। और यही definition आपकी 128 सेक्शन में भी दी गई थी, जिसको हमने इस पूरे आंसर में एक्सप्लेन किया हुआ है। ओके, अभी तो हमने यहाँ पे पॉइंट में आंसर बताए हैं, अगर ये आपके एग्जाम में लॉन्ग क्वेश्चन आ जाता है तो आप इसको एक्सप्लेन भी कर सकते हो। जैसे कुछ एक दो एग्जाम्पल इसमें ऐड कर दो या एक दो केसेस इसमें लिख दो तो आपका ये आंसर थोड़ा बड़ा हो जाएगा, क्योंकि कुछ यूनिवर्सिटीज़ में, अ, ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन लॉन्ग पूछा जाता है, कुछ यूनिवर्सिटीज़ में फिफ्टीन मार्क्स का, तो आप अपने अकॉर्डिंग आंसर को लिख सकते हो। ओके, क्योंकि अगर आपका ट्वेंटी मार्क्स का है तो कुछ नहीं तो सेवन एट पेज का तो आपका आंसर होना ही चाहिए। ओके, तो चलिए अब हम अगले पॉइंट को देखते हैं। इतना I hope आपको समझ में आ गया होगा।
अब हमारा जो दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि सह प्रतिभू कौन होता है। पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि सह प्रतिभू कौन होता है, फिर हम उसके दायित्व समझेंगे। तो सिंपल सा है कि जब एक ही ऋण के लिए एक से अधिक प्रतिभू हो तो उन्हें सह प्रतिभू कहते हैं। जैसे हम लोगों ने क्लास सेकंड में जो एग्जाम्पल देखा था, शर्मा जी वाला एग्जाम्पल देखा था कि नहीं देखा था, कि जब आप मोबाइल लेने गए थे वहाँ पे कुछ पैसे आपने दुकानदार से उधार कर दिए थे, मतलब दुकानदार के पास उधार कर दिए थे, तो वहाँ पे शर्मा जी ने गारंटी दी थी। तो वहीं पर बस थोड़ा सा और ऐड कर लेते हैं, शर्मा जी, वर्मा जी और दुबे जी, तीन लोग थे वहाँ पर जिन्होंने उस ऋण के लिए गारंटी दी थी। तो वो तीनों क्या हो जाएंगे, सह प्रतिभू हो जाएंगे, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं सह प्रतिभू के दायित्व। ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है कि सह प्रतिभू कौन होता है, ठीक है, ये नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आपसे ये जरूर पूछा जाएगा सह प्रतिभू के दायित्व क्या होते हैं। तो एक छोटी सी लाइन में आप ये भी लिख देना कि सह प्रतिभू कौन होता है, फिर अपना ये आंसर स्टार्ट करना, ओके। तो अब आइए समझते हैं कि सह प्रतिभू के दायित्व क्या होते हैं। तो जहाँ की सह प्रतिभू हो, यानी जब सह प्रतिभू होता है वहाँ पर लेनदार के द्वारा उनमें से एक की निर्मुक्ति अन्यों की उन्मुक्ति नहीं होती है, ना यह ऐसे उन्मुक्ति प्रतिभू, प्रतिभू को अन्य प्रतिभुओं के प्रति उत्तरदायित्व से मुक्त करती है। इसका मतलब ये है जैसे कि शर्मा जी, दुबे जी और वर्मा जी तीन लोग हैं और जो, जो कि आपके ये दस हज़ार रुपये के लिए गारंटी दे रहे हैं, ठीक है, आपके इस ऋण के लिए गारंटी दे रहे हैं किसको, मोबाइल, अ, मोबाइल की जो दुकान का मालिक है या दुकान का जो शॉपकीपर है उसको गारंटी दे रहे हैं, उस लेनदार को गारंटी दे रहे हैं। तो लेनदार ने कहा, अ, वर्मा जी ऐसा करिए आप जाइए, ठीक है, आपको हम इस मामले में नहीं ऐड, ऐड करेंगे, आप, आपसे हम पैसे वसूल नहीं करेंगे, हम इन दोनों से पैसे वसूल करेंगे, ठीक है। तो सपोज वर्मा जी को हटा दिया, इस मामले से दूर कर दिया कि आप ठीक है आप जाइए, आप, आप टेंशन मत लीजिए, उसको हटा दिया। तो अब यहाँ पे वर्मा जी और दुबे जी ये नहीं कह सकते कि भैया अब हमारा भी दायित्व तो खत्म हो गया है, अब हम इसका ऋण का भुगतान नहीं करेंगे क्योंकि वर्मा जी जब नहीं कर रहे हैं तो हम भी नहीं करेंगे, ऐसा नहीं कर सकते हैं। वही चीज़ इसमें लिखी है कि अगर लेनदार के द्वारा किसी एक सह प्रतिभू को निर्मुक्त कर दिया जाता है, उसकी लायबिलिटी से फ्री कर दिया जाता है, तो बाकी के जो सह प्रतिभू हैं वो ये नहीं कह सकते हैं कि हमारा भी जो लायबिलिटी है उनकी, अ, लायबिलिटी खत्म हो गई है, ओके। तो उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए अब आगे केस है इनका, एक केस है इसी से रिलेटेड, सह प्रतिभू के दायित्वों से ही रिलेटेड केस है। केस क्या है, कमल चंद्र बनाम सुशीला बाला का केस है, ये 1938 का केस है, इसको ध्यान से समझिएगा। इस वाद में कलकत्ता न्यायालय के द्वारा ये हेल्ड किया गया था कि कभी-कभी प्रतिभू के दायित्व की सीमा भिन्न-भिन्न होती है या अलग-अलग होती है, तो ऐसी स्थिति में सह प्रतिभू दायित्व की सीमा तक अंशदान करने के लिए उत्तरदायी होते हैं। अर्थात जब एक प्रतिभू अपने अंश से ज़्यादा दे देता है तो अन्य से प्रतिभू के विरुद्ध वह अंशदान करने के लिए वाद ला सकता है। सपोज एक नया एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि शर्मा जी, ठीक है, दुबे जी और वर्मा जी, ये तीनों लोगों ने पंद्रह हजार रुपये के लिए गारंटी दी थी, ठीक है। कितने रुपए के लिए दी थी? पंद्रह हजार रुपए के लिए गारंटी दी थी। लेकिन शर्मा जी ने एक हजार रुपये दे दिए। जब इन लोगों ने ऋण का भुगतान किया तो इन्होंने एक हजार रुपये दे दिए, इन्होंने दो हजार रुपये दिए और वहीं पे वर्मा जी ने तीन हजार रुपये ऋण का भुगतान किया। तो भुगतान हो जाने के बाद अब यहाँ पर ये जो अंश, जो सह प्रतिभू हैं, तो इनके पास एक अधिकार होता है कि जिसने भी ज़्यादा दिया है तो वो बाकियों से वसूल सकता है, क्योंकि इन तीनों के अगर देखा जाए तो तीनों के हिस्से में कितने पाँच पाँच हज़ार रुपये आ रहे थे, पाँच पाँच हज़ार रुपये तीनों को देना था, लेकिन शर्मा जी ने तो एक हज़ार रुपये दे दिए, सॉरी दस हज़ार रुपये दे दिए हैं, तो यानी इन्होंने पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा दे दिए, इन्होंने दो हज़ार रुपये दिए यानी तीन हज़ार कम दिए, इन्होंने तीन हज़ार दिए, दो हज़ार कम दिए, तो ये इनसे वसूल सकते हैं, इनसे तीन हज़ार ले सकते हैं, इनसे दो हज़ार ले सकते हैं, इनका भी बराबर हो जाएगा। तो वही चीज़ इसमें कह रहे हैं कि जब प्रतिभू अपने अंश से ज़्यादा दे देता है तो वो अन्य प्रतिभू के विरुद्ध वह अंशदान के विरुद्ध अंशदान के लिए वाद ला सकता है। यानी अगर दुबे जी, वर्मा जी, इन दोनों इन दोनों ने अगर देने से इनकार कर दिया कि नहीं भैया जो जिसने जितना दिया है बस उतना ही रहेगा, अब कुछ नहीं हो सकता है, तो यहाँ पर शर्मा जी के पास ये राइट है कि वो दुबे जी और वर्मा जी इनसे पैसे वसूल सकते हैं। अगर दुबे जी, वर्मा जी ये लोग पैसा देने से इनकार कर देते हैं तो ये शर्मा जी कोर्ट में भी जा सकते हैं, कोर्ट में इनके विरुद्ध वाद ला सकते हैं और ये जो ज़्यादा इन्होंने भुगतान कर दिया है तो इसका पेमेंट इनसे ले सकते हैं, ठीक है, इनसे पैसे वसूल सकते हैं। तो अब ये जो नेक्स्ट आपका टॉपिक है प्रतिभू के अधिकार और प्रतिभू के दायित्वों से उन्मोचन, ये दोनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं आपके लॉन्ग क्वेश्चन के पर्पज से, ठीक है, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन में अक्सर पूछा जाता है क्वेश्चन, तो ये हम नेक्स्ट पार्ट में कवर करेंगे। आज का वीडियो कैसा लगा आपको ये आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मुझे अच्छा लगेगा आप अगर वीडियो को लाइक करेंगे और अपने बाकी फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करेंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।